एक गाइज विल्क इंदे चैनल कैसा आप सभाए ओप आप सो बहुत अच्छे होंगे तो गाइज आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है कि चैन से और मम्मा यहाँ पर गाजर को कुद्डू कस करें है क्योंकि मम्मा बनाने वाली है गाजर का हल्वा आज बनाने वाली हूं गाजर का हल्वा जैसे कि आपको बता दिया रवनूर ने और यहाँ पर मैं देखने आई थी बच्चे गए अपने पापा के साथ मार्केट तक तो मैं बस वही मैं लॉक करने आई थी और दिन पर दिन मौसम बहुत जादा खराब होता जा रहा है ठंड बहुत जादा होती जा रही है और बस मैं लॉक करते हूं बच्चे गए हैं मार्केट पापा के साथ और फटा फट से बनाते हैं गाजर का हल्वा चलिए गाजर मैं ने कदुकस करके रख दिया है लाइट्स आफ कर देते हैं रूम की तो चलिए और अभी जस्ट मैंने कदुकस करके गाजरे ऐसे ही रख दी थी और मैंने का पहले बच्चे गए हैं तो मैं बाहर लॉक करके आती हूं तो यह रही बहुत जादा कौंटिट है अब मैं इसमें ऐड करूंगी देजी घी में बाद में ही डालती हूँ इसी टाइम नहीं डालती तो साथ करते हैं तो जब गाजर का जो पानी होता है वो एब्जॉफ हो जाता है सूख जाता है देन में दो से तीन चमश मैंने अब यहां पर देसी घी डाल दिया है देसी घी के साथ इसका कलर बहुत अच्छा आता है तेस्ट बहुत अच्छा आता है सो बस देसी घी डालने के बाद 20-25 मिनट तक इन्हें में मीडियम फ्लेम पर पकाऊंगी गाजर को अच्छी तरह से जब तक इसकी जो क्वांटिटी है जितनी आप देख रहे हो उससे कम ना हो जाए तब तक मैं पकाऊंगी बीना धके पकाऊंगी थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसको हिलाते रहना है ताकि नीचे लग न जाए तो चलिए 20-25 मिनट के बाद देखें यहां पर आप देखोगे जितनी कोईंटिटी गाजर के पहले थी उसके आधी रह चुकी है और इसको 20-25 मिनट हो चुके है तो अब इसमें मैं आड़ कर दूंगी आधा गिलास दूद्ध जादा दूद्ध मैं नहीं डालूँगी विकॉस हुम्चे खोया भी मिक्स करना है अब इस सेज पर मैं एड़ करूंगी चीनी चीनी भी अपना पानी रिलीस करती है तो अब इसको बिलकुल फलेम पर मैं पकाऊंगी लगातार हिलाते हुए ताकि नीचे स्टिक ना हो जाए जब तक चीनी जो पानी रिलीस करेगी वह बिलकुल अच्छी तरह से अब्स आप च्छोटी लाइची होटी हो उसको घर में ही मैं अभी जस्ट कूट के डाला है क्योंकि जो बाहर का इलाइची पाउडर आता है वह बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होता है वह मुझे पसंद नहीं है और जब आप इलाइची थोड़ी सी दरदरी कूट के मूह में आती है तो उसका अपना ही एक अलग फ्लेवर आता है और यहां पर अब मैं इलाइची डालने के बाद एड़ कर रही हूं और बाकी का बचा हुआ बिल्कुल एंड में डालते हैं तो जैसे मैंने एक किलो गाजर ली थी आपको बिताया तो उसमें मैंने आधा किलो खोवा यूज किया है और इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लोंगी तो बस और यह बहुत एजी मेरे को लगता है बहुत जल्दी बन जाता है ऐसा बनाना और जैसे मैंने बताया कि बहुत अलग अलग तरीके हैं सब अगर आप खोवा यूज नहीं कर रहे हो तो आप दूद की कुएंटिटी जाद डाल देते हो और दूद को पका कर बनाते हो तो बात सेम ही है बट वह यह की अलग अलग अपना तरीका होता है और यहां पर मैंने इस्टेज पर डाल दिया था जो बाकी का खोवा बचा मिशमिश और बदाम अवेलेबल थे तो वह भी मैंने डाल दी है अब मैं इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और बस यह और मैंने तो थोड़ा सा और मैंसे पकाऊंगी मिक्स करते करते तो ड्राइ फूट्स भी जैसे मैंने आपको बोला कि आप अपनी मर्जी से जो ह divorce in ट benefiting the길消 और मैंप दाला है अदरवाइस कभी मेरा मन होता है तो इस जैसे अ गी मैं रोच करके उस तका अपना ही अलग तेस्ट होता है या मैं बदाम को ऐसे ही नाइव के साथ पतलہ पतल चिल के नहार्म कर चाट जिल्किक्हँत ओका जहां डाल देती हूं तो श्यांगी जैसे विमन हो वैसे आप कर सकते हो तो यहाँ पर ओल्मोस्ट और यहाँ पर ऐल्मोस्ट स्वाद बनकर रेडी हो चुका है मेरा बलास स्टिप है जो यहाँ पर कि इसको बिल्कुल अची तरह से पकाने के बाद मिक्स करने के बाद मैं इसमें अड्ड करूंघ देशी घी जो गाजर के हलवे में चोज का स्वाद है उसमें और चार चान लगा देगा तो देसी घी का जो टेस्ट है उपर से एक दो चमच और डालना ठंड है तो ठीक है जम कर खाईए पीए तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है देसी घी का तो बस आल्मोस्ट डन है और आज की वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताना गाजर के हलवे की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो मैं तो इसी तरीके से बनाती हूं बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी बना बनता है और बहुत टेस्टी बना भी था तो यहां पर मैंने देसी की डाल दिया है और म मैं बनाती हूं तो मैंने का कि चलो आप लोगों के साथ शेयर करती हूं और कोई आपके पास गाजर का हलवा बनाने की कोई ट्रिक है कोई अच्छी और रेसिपी है तो जरूर शेयर करना और मिलती हूं जल्दी ही नेक्स वेडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई